जिनका जिनके साथ सच्चा प्रेम होता है वो उसको इस जन्नम में भी मिल जाते हैं और अगले जन्नम में भी मिल जाते हैं कच्छु संदेव इसमें कोई संदे नहीं भगवायम स्री कृष्ण ने कहा है गीता में जिन जिन विचारों का इसमन करके ये प्राणी शरीर को त्याकता है उन्हीं में प्रवेश कर जाता है उन्हीं विचारों को ले करके दूसरे घर में चला जाता है उन विचारों के लेबल पर चला जाता है तस्मात सर्वेशु कालेशु मामनो स्मर्युद्ध्चो मैयर्पित मनो बुद्धीर मामी वैश्शशी ऐशन सयो इसलिए ही अर्जुन सभी समय में पल प्रती पल में चण में मुझे इस मन कर युद्ध में तेरे जीवन में तेरे जीवन रूपी युद्ध में ऐसा करने और तेरे मन और बुद्धी को मुझे अर्पन कर दे मन से और बुद्धी से जो भी करता है वो उसका फल मुझे अर्पन कर मनबद्धी को मेरे कर्मों में लगा मेरी सेवा में लगा यह अरपन, मनबद्धी का अरपन तो निश्शित रूप सी एशंसे वहाओ इसमे शन्दे नहीं है कि तु मुझे नहीं मिलेगा तु मुझे प्राप्त हो जाएगा मेरे धाम को आ जाएगा परमधाम श्री गोलोग ब्रिंदावन में तो मेरा मित्र बनके आजाएगा मेरा पारशद बनेगा मेरा दास बनेगा मेरा भक्त बनके मेरा प्रेमी बनके रहेगा भक्त का मतलब आप छोटा नहीं समझेए भक्त का मतलब ही प्रेमी है भक्त संस्कृत में प्रेमी को कहा है इसलिए भगवान ने कहा कि चत्रुविदा भजनते माम ये चार प्रकार के भक्त मेरे हैं अर्जुन ये चार प्रकार के प्रेमी मेरे है आर्ती अर्थार्ती जिग्यासू ग्यानी लेनी ज्ञानी भक्त मुझे अच्टन्त प्रिय है यह जरूर तुरप लगाई है भगवान ने क्यों ज्ञानी भक्त भगवान को तत्व से यानता है तत्व से यानना चाहिए तब ही उसका पूर्ण फल मिलता है भक्ती का जिनको प्रभू से प्रेम हो गया है उनको सर्वत्र से प्रेम हो गया है जिनको उन प्रभू से गोविंद से सबको जो प्रेम उनका सच्चा प्रेम मिल गया है उस भक्त के इरदे में सभी का सम्मान सभी का प्रेम जागरित हो गया है कीट पतंगों का ही भी फशु पक्षियों का भी वो आदर करता है देवी देवताओं का भी वो आदर करता है जीसस महम्मद का भी वो आदर करता है बुद्ध महावीर का भी आदर करता है गुरु नानक देव को भी वो कृष्ण सरूप से देखता है एक साधे सबसदें एक से जिसका प्रेम हो गया उसका प्रेम सरवत्र फैल जाता है यह तक्तु ज्यान है यह ज्यानी मात्मा के अंदर होता है इसलिए भगवान केते हैं कि प्रियो ही ज्यानी नो अत्यर्थम अत्यर्थम एहम सेचे मंप्रिय हो एक ज्यानी भक्त मुझे बहुत अत्यंत प्रिय है अर्जुन अति अर्थों में अत्यांत सैचे मंप्री हो और वह भी मुझे प्रिये है और उसकी दृष्टी में मैं अत्यांत क्रिये हूँ शुब और आशुब से मुक्त हो जाएगा अरजुन ऐसा करनी से यदि तो तेरा कारिय करता है कर्म करता है इंडिश्ट्री लगाता है बाग लगाता है खेती करता है मुंपड़ी बेचता है भजन करता है तप करता है हवन करता है यह कुछ दान करता है यह मेरे मुझे अरपन कर क्या बात है कितनी स्वादिष्ट बात है कितना आनंद है भगवान की शब्दों में ऐसा करने से तो शुब और अशुब जो संसार के फल है दो फल इस संसार में हैं शुब और अशुब किसी को शुब फल मिलता है तो उसकी तरकी होती हो देवलों तक चला जाता है लिए नहीं वहाँ भी एक बादा है जब उसके पुर्ण ख्षीर हो जाते हैं खत्म हो जाते हैं तब वह आत्मा फिर वापिस नीचे आती है मरत्य लोग में ये मरत्य संसार में फिर जनम्मरन जराब्यादी मनुश्योंनी में कभी गदे गोडे में उसके चांसेज हो जाते हैं गिर जाती है पतन होता है उसका देव लोगों से पतन होता है और अशुप करने वाले का तो पतन है उसका तो कहना ही क्या है अशुप करने बबाला तो नरक तेक चला जाता है है रसाथल में चला जाता है पाताल में चला जाता है यह घदे-गोडे की अनियों में बते बिलियों में चला जाता है यह भी नरक समानी है सिए कि ए प्रत्थ्वी पें ऊरक है कि 2.3 हरक शैंद्वार थ्युक्राइब हुआ contenido ऊति Bennu Norm क्रोधा तथालो भस्त तस्माद एतत्रियम तजित एक काम क्रोध लोब यह तीन दर्वाजे नरक्के हैं इसलिए अर्जुन यह तीनों को तु त्याग दे काम वासना संसार के भोगने की संसार को भोगने की बड़ी बड़ी अभिलाशा हैं क्रोध और लोब यह तीन नरक्के द्वार हैं इनको त्याग दे अर्जुन तस्माद एतत त्रियम तजित इन तीनों को त्याग दे तब मेरी तुझे अनुभूती होगी मेरे पास आएगा शुबा शुब फले रेव शुबा शुब फले रेव मोक्षषे कर्मबंद यह कर्मों का शुब कर्मों का फल शुब होता है जुब का अशुब होता है तो शुब फल जो देवताओं के प्रती, पुर्ट, धर्म, कर्म तो उचे लोग मिल जाते हैं अशुब जो है अशु नीच कर्म है कोई गुंडे भाई के साथ लग जाओ गैं स्टर बन जाओ बे इमान बन जाओ चोर पाप डाग जो भी कुछ बन सको बन जाओ रिश्वत को जमाखो तो यह अशुब करम है अशुब करमों का फल अशुब आता है बवायन सरी कृष्छन कहते हैं कि मुझे अरपन करने से तू यह दोनों से मुक्त हो जागा शुब से और अशुब से शास्त्र कहते हैं कि यह देव लोग भी अशुब हैं इनमें भी भोग विलाशी हैं और पतन हैं और बार-बार फिर यही जनम मरन है तो यह अशुबी कहलाएंगे यह संसार ही अशुब है सुखदेगो स्वामी जी ने कहा है परिक्षित महाराज को कि संसार दुखाने है और अशाश्वत है यह संसार दुख का घर है और टेंप्रेरी है अश्थिर है यह सुख नहीं है तो बबान कहते हैंगे इन शुब और अशुब दोनों से तो मुक्त हो जाएगा अगर तो तेरे तमाम कर्मों को जो तो कुछ करता है उनको मुझे आरपन करेगा तो और मेरी प्राप्ति कर लेगा शुआ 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 अशुआ शुआ शुआ कर तो झाल झाल मुख्य ग्रंतों का हमने दर्शन किये हैं बुरु महाराज की कृपा से जब छोटी उम्रत ही बहुत तब हमने सब किये हैं